नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल में Shairol Vidyarthi सर के साथ। देखिए, इससे पहले आज जो मैंने आपको वीडियो बनाया है वो आपका प्रतिशत से ही है। प्रतिशत का एक वीडियो मैं बना चुका हूँ और ये प्रतिशत का दूसरा वीडियो है। पिछले प्रतिशत के वीडियो में आपने देखा होगा कि मैंने आपको परसेंटेज निकालना सिखाया था। मान लीजिए जैसे कि कोई भी परसेंटेज है, कोई संख्या है, ये मान लीजिए जाए कि ये दस परसेंट है, कितना है? दस परसेंट है, और इधर रखा हुआ है ये तीन सौ पचास। देखिए, ये संख्या है, ये परसेंटेज है, ये दोनों बराबर में रखे हैं। मान लिया जाए मुझे ये पता करना है कि कितने का दस प्रतिशत तीन सौ पचास होता है, कितने का, कितने का दस प्रतिशत तीन सौ पचास है। तो देखिए क्या करना है, कितने का है, मान लीजिए एक संख्या है, एक्स की का की जगह हमने लगा दिया गुणा बटे दस गुणे दस बटे सौ बराबर तीन पैंतीस, सॉरी ये लग गया था पैंतीस। अब देखिए ये ज़ीरो से ज़ीरो कट गया, तो ये जब हम इस दस का गुणा कर देंगे पैंतीस में तो कितना हो जाएगा तीन सौ पचास। इसका मतलब ये तीन सौ पचास का जो है दस प्रतिशत है पैंतीस। अब मैं आपको जो क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ आज चुनाव से संबंधित क्वेश्चन बताने जा रहा हूँ। चुनाव से क्वेश्चन आपने देखे होंगे, चुनाव से संबंधित प्रतिशत के अंतर्गत क्वेश्चन आते रहते हैं। इसमें क्या होता है कि हार जीत होती है, कोई कित-, कितने वोटों से हार जाता है, जीत जाता है, तो इस टाइप के क्वेश्चन इसमें आते हैं। चलिए मैं पहले सबसे पहले क्वेश्चन की बात करता हूँ। <clears throat> देखिए, एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार उनसठ प्रतिशत फिफ्टी नाइन परसेंट मत प्राप्त करके बारह सौ साठ मतों से चुनाव जीत गया, तो कुल कितने मत पड़े। अब देखिए यहाँ देखना ये है कि एक प्रत्याशी जो है वो उनसठ प्रतिशत वोट लेकर आया है, तो दूसरे को कितने मिले होंगे। तो चूँकि टोटल हंड्रेड परसेंट पड़े हैं, तो एक को जब उनसठ प्रतिशत मिले हैं तो दूसरे को मिले होंगे फोर्टी वन परसेंट। इसका मतलब इनके बीच में अगर हम देखें तो परसेंटेज का कितना अंतर है, परसेंटेज का अंतर है इनके बीच में अट्ठारह परसेंट का। और हार जीत में वोटों का अंतर देखें कितना है, बारह सौ साठ का। बस अब केवल आपको ये पता करना है कि कितने का अठारह प्रतिशत बारह सौ साठ होता है, तो x गुणे अठारह बटे सौ बराबर बारह सौ साठ। आप अठारह से काट देंगे, अठारह सत्ते एक सौ छब्बीस, और इस सौ का गुणा कर देंगे सत्तर में, तो ये हो जाएगा सात हज़ार रुपये। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है आपका, ये बी ऑप्शन ठीक हो जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्या होता है कि इसमें जो एक प्रत्याशी का दिया रहता है कि इसने इतना परसेंट वोट लिया है, तो दूसरे का हमें पता चल जाता है हंड्रेड में से घटा करके इसने इतना वोट प्राप्त किया है। <clears throat> अब देखिए यहाँ पर क्या है, एक उम्मीदवार चवालीस प्रतिशत वोट लेता है, मान लीजिए ये चवालीस परसेंट वोट लेता है, तो दूसरे का कितना प्रतिशत वोट हो गया, छप्पन प्रतिशत। इनमें हार जीत का अंतर कितना है, बारह प्रतिशत। ये हार जाता है। देखिए उसमें था कि एक एक प्रत्याशी इतने प्रतिशत वोट लेकर के जीत जाता है, इसमें इतने प्रतिशत वोट लेकर के हार जाता है, इतने मतों से। बात एक ही है, हमें परसेंटेज का केवल अंतर पता कर लेना है कि कितना है, बारह परसेंट है। अब यहाँ पर संख्या में कितना है, एक हज़ार अस्सी है। बस हमको ये पता करना है कि कितने का बारह परसेंट जो है वो एक हज़ार अस्सी होता है। तो देखिए बारह निमा एक सौ आठ और इस नब्बे में हम गुणा कर देंगे सौ से, तो ये हो जाएगा नौ हज़ार रुपये, सॉरी नौ हज़ार। तो इसका मतलब कुल कितने मत पड़े, नौ हज़ार। ये ऑप्शन नंबर डी आपका सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए इसमें क्या कह रहा है कि एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार 45 प्रतिशत वैध मत प्राप्त करके 1100 मतों से चुनाव हार गया, तो जीतने वाले उम्मीदवार को कितने मत मिले। देखिए क्वेश्चन बिल्कुल वही है, एक स्टेप बढ़ गई है। कहाँ से बढ़ गई है मैं बताता हूँ आपको। देखिए यहाँ पर ये 45 प्रतिशत वोट ले रहा है, तो दूसरे ने कितने लिए होंगे, पचपन प्रतिशत वोट लिए होंगे, तभी तो ये हंड्रेड परसेंट हो रहा है। <laughs> इनकी अगर हार जीत का हम अंतर देखें तो कितना है, दस प्रतिशत का है, यानी दस प्रतिशत का हार जीत का अंतर है। और मतों के कितना हार जीत का अंतर है, वो है ग्यारह सौ का। तो केवल आपको इतना पता करना है कि कितने का दस प्रतिशत ग्यारह सौ होता है। तो देखिए ज़ीरो से ये ज़ीरो कट गए, इसका मतलब ग्यारह हज़ार। तो ये ग्यारह हज़ार क्या आ गया, ये आ गए आपके कुल मत। अब आपने जब कुल मत निकाल लिए हैं तो आप जीतने वाले का भी निकाल सकते हैं और हारने का भी निकाल सकते हैं। यहाँ पर पूछा गया है कि जीतने वाले उम्मीदवार ने को कितने मत मिले, तो ग्यारह हज़ार का जीतने वाला कितना है, पचपन परसेंट। तो ग्यारह हज़ार का पचपन परसेंट आप निकाल देंगे, दो जीरो से दो जीरो कट गए, एक जीरो, ग्यारह पंजे पचपन की पाँच हासिल पाँच, ग्यारह पंजे पचपन और पाँच साठ, यानी कि छः हज़ार पचास वोट इसको मिले हैं। ये हो गया ऑप्शन नंबर आपका डी सही हो जाएगा। अगर यहीं पर आपसे पूछ लिया जाता कि हारने वाले उम्मीदवार को कितने वोट मिले हैं, तो आप ग्यारह हज़ार का पैंतालीस परसेंट निकालते। यहाँ पर पूछा गया जीतने वाले को कितने वोट मिले हैं, तो पचपन परसेंट, तो ग्यारह हज़ार का पचपन परसेंट निकाल दिया। मतलब कुल वोट आपको निकालने होंगे, हार जीत का संख्या का अंतर और परसेंटेज का अंतर निकाल करके कुल मत निकाल लीजिए, और कुल मत से फिर जीतने वाले का पूछा जाए जीतने वाले को निकाल दीजिए, हारने वाले को पूछा जाए हारने वाले को निकाल दीजिए। देखिए अगला क्वेश्चन इसमें पूछा जीतने वाले को कितने मत मिले, अगला क्वेश्चन मैं आपको दिखाता हूँ, उसमें पूछेगा हारने वाले को कितने मत मिले। देखिए <clears throat> एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार 45 प्रतिशत वैध मत प्राप्त करके 1100 मतों से चुनाव हार गया, तो हारने वाले उम्मीदवार को कितने मत मिले? तो देखिए यहाँ पर आप फिर देख रहे होंगे कि ये जो है 45 परसेंट है, तो दूसरे को यहाँ पर 55 परसेंट मिला होगा। इनका हार जीत का जो अंतर है वो 10 परसेंट है। इधर संख्या में जो है वो 1100 है। तो आपको केवल इतना पता करना है कि कितने का 10 परसेंट ग्यारह सौ होता है। तो आप जानते हैं कि इसका इधर मल्टीप्लाई कर देंगे तो ग्यारह हज़ार का दस परसेंट जो है वो ग्यारह सौ होता है। तो ये तो कुल मत मिल गए आपके। अब यहाँ पर पूछा गया हारने वाले कितने कितने मत मिले, तो हारने वाले का परसेंटेज कितना है, फोर्टी फाइव परसेंट। तब आप क्या कर देंगे, तुरंत जो है ग्यारह हज़ार का फोर्टी फाइव, ग्यारह परसेंट, ये जीरो से ये जीरो कट गया, ये जीरो आया, ग्यारह पंजे पचपन की पाँच, हासिल पाँच, ग्यारह चौक चवालीस पाँच, उनचास। इसका मतलब यहाँ पर जो है वो वोट कितना हो गया, उनचास सौ पचास वोट हो गया ये। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर क्या कह रहा है, <clears throat> यहाँ पर कह रहा है एक चुनाव में दो उम्मीदवार थे, एक उम्मीदवार चवालीस प्रतिशत वैध मत वैध मत प्राप्त करके एक हज़ार अस्सी मतों से चुनाव हार गया, पचानवे मत अवैध घोषित कर दिए गए हों, 126 लोगों ने मताधिकार का प्रयोग नहीं किया, तो सूची में कुल कितने मत थे? देखिए पहले तो हमें वैध मतों पर हार जीत कराना है। वैध मतों पर हार जीत का मतलब हो गया एक चवालीस परसेंट है तो दूसरा जो है वो होगा छप्पन परसेंट। इनका हार जीत का अंतर देखें तो हो गया बारह परसेंट, संख्या में देखें हो गया एक हज़ार अस्सी। अब आपको ये पता कर लेना है कि कितने का बारह परसेंट जो है एक हज़ार अस्सी होता है। तो आपने क्या किया, बारह एम एक सौ आठ जीरो, इसका मतलब नौ हज़ार। तो ये नौ हज़ार आ गई कुल वैध मत, क्योंकि आप जानते हैं जो इनवैलिड वोट होते हैं वोट होते हैं उन पर जो है हार जीत नहीं होती, या जो लोग वोट नहीं डालते हैं उनसे हार जीत की गणना नहीं होती, केवल उन्हीं से होती है जो डाले गए वोट होते हैं और उनमें वैध मत होते हैं, वैलिड वोट होते हैं। तो ये टोटल वैलिड वोट आ गए। अब चूंकि यहाँ पर उस बता रहा है कि पचानवे मत अवैध घोषित कर दिए गए, चूँकि यह क्वेश्चन ये है कि सूची में कुल कितने मत थे, तो हमें पचानवे यहाँ पर प्लस वो भी लेने पड़ेंगे क्योंकि सूची में ले रहे हैं, और 126 लोगों ने जिन्हों जिन्होंने वोट नहीं डाले उनको भी दे जोड़ना पड़ेगा। तो देखिए छः पाँच ग्यारह की एक, नौ दो ग्यारह एक बारह, नौ दस नौ एक दस और एक, सॉरी छः पाँच ग्यारह की एक, और ये हो गए नौ दो ग्यारह एक बारह, और ये हो गए दो, और ये हो गए नौ, बानवे सौ इक्कीस। इसका मतलब पूरी मतदाता सूची में कितने वोट पंजीकृत थे? बानवे सौ इक्कीस। मतलब वैलिड वोट आपने निकाल लिए हैं, उसके बाद आपको जो वोट नहीं डाले गए हैं वो भी जोड़ने होंगे और जो वोट आपके अवैध इनवैलिड घोषित कर दिए गए हैं, अवैध घोषित कर दिए गए हैं, उनको भी जोड़ना होगा, क्योंकि आप पूरी मतदाता सूची से वोटों की संख्या प्राप्त कर रहे हैं। तो ये थे आपके चुनाव से संबंधित प्रश्न। मैं अगला वीडियो लेकर आऊँगा आपको परीक्षा से संबंधित प्रश्नों का। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक शेयर करें और अगले वीडियो को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।